class 10 और 12 वाले बच्चों के लिए क्लास जो omr sheet जो CBSE ने रिलीज़ किया है उसे बहुत अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लेना चाहिए, क्योंकि इस बार पहली बार omr sheet का प्रैक्टिस किया जा रहा है और Examination लिया जा रहा है। सो बोर्ड Examination नवंबर दिसंबर में हो रहा है। आपको पता है नवंबर 30 नवंबर से Examination है, 10 क्लास का दिसंबर से स्टार्ट होगा 12 क्लास का। OMR का प्रैक्टिस किस प्रकार करेंगे पूरी हम इस वीडियो में जानेंगे। ग्यारह बज के दस मिनट से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक 20 मिनट का जो समय है वो आपको OMR sheet नहीं क्वेश्चन पढ़ने का समय मिलेगा, जो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस समय आप डिटरमाइन कर सकते हैं कि कौन सा क्वेश्चन मुझको करना है और कौन सा नहीं करना है। साढ़े ग्यारह बजे से लेकर 1 बजे तक 90 मिनट का जो टाइमिंग होगा वो आपको omr sheet भरने का टाइमिंग मिलेगा। फिर रोल नंबर आपको जो स्कूल की तरफ से जो मिला है वो आपको मेंशन करना है omr sheet में। पूरी तरह से हम प्रैक्टिस करेंगे। ब्लैक एंड बॉल पेन का यूज़ करना है और याद रखिएगा बॉल पेन यूज़ करना है, जेल पेन यूज़ नहीं करना है और पेंसिल का यूज़ आपको नहीं करना इस Examination में। CBSE ने रिलीज़ किया omr sheet को किस प्रकार से पूरी तरह से फिलअप करेंगे वो हम इस वीडियो में पूरी तरह से जानने की कोशिश करेंगे, और ताकि जरा सा भी अगर आपसे गलती omr sheet भरने में हो जाए तो आपके Examination को यानी आपके पेपर को कैंसिल कर दिया जाएगा। सो गाइज, आप सबसे पहले हम इसको जान लें कि यह जो पार्ट जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है, और CBSE ने बताया ये फर्स्ट पार्ट है। फिर OMR जहां पर आपको रिस्पांस देना है, आंसर देना है, वो आपका सेकंड पार्ट है। और यह जो पार्ट जो नीचे आप जो देख रहे हैं, जो लिखा हुआ है I confirm that the particular given above the correct, यह जो स्टेटमेंट के बाद से जो बॉक्स है वो थर्ड पार्ट है। CBSE ने बताया omr sheet के बारे में 3 पार्ट में डिवाइड किया है, जिसमें कि आपको सबसे बड़ी बात है कि आपको जो है Examination हॉल में यह रोल नंबर आपको फिलअप करना होगा, ये डिजिट में आपको फिलअप लिखना होगा, क्योंकि परीक्षा का दिन और तिथि ये मेंशन होगा, ये केंद्र का भी नाम चूँकि कॉमन सेंटर होगा इसलिए ये भी आपका मेंशन होगा, सब्जेक्ट आपका मेंशन होगा, नेम और ये सब ये आपका मेंशन, लगभग इसमें सब बहुत सी चीज़ें आपको फिलअप करना होगा। लेकिन रोल नंबर जो आपके स्कूल से प्रोवाइड किया गया है उसे आपको अच्छी तरह से फिलअप करना है। यह जो बॉक्स देख रहे हैं कि अधीक्षक का मोहर, यहाँ पर जो आप रिटर्न फॉर्म में जो देख रहे हैं ये आपका नहीं लिखा हुआ मिलेगा, ये ब्लैंक होगा जिसमें आपको कुछ नहीं करना है। इसमें सिर्फ आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, स्कूल के वहाँ पर वो मोहर मारेंगे। यहाँ ध्यान देने वाली बात है, ये आपके लिए बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है CBSE ने इस बार क्या किया, OMR question paper को कोडिंग किया गया है। यानी कि मान लीजिए दो बच्चे हैं और दो बच्चों का अगर क्वेश्चन नंबर 1 में आपका अगर पूछा गया है कि मान लीजिए मोड से क्वेश्चन है और लेकिन class 10 वाले बच्चे दूसरा बच्चा का वहाँ पर 1 पर Trigonometry पर है, इस तरह से चेंजिंग है। इसलिए आपको क्वेश्चन पेपर कोडिंग आपको यहाँ बढ़िया से जो भी फिल नंबर दिया जाएगा उसे आप यहाँ फिलअप कर देंगे, जितना अच्छा से आप फिलअप कर सकते हैं। बॉक्स के अंदर ही लिखना है।
दूसरी बात कि यहाँ पर एक चीज़ और बताया गया कि बहुत सारे जैसे ये ब्लैक कर दे रहे हैं या टिक लगा रहे हैं, तो ये सब आपको नहीं करना है। आपको जो परफेक्ट होगा, ये जो आपको सर्कल किया हुआ है वो आपको इस तरह से पूरी तरह से गोला कर देना है। ये है पार्ट वन सेशन। तो आपको ये नोट करना है कि ये पार्ट में हमको दो पॉइंट को भरना है, जैसे रोल नंबर हमें फिलअप करना होगा, ये फिलअप करना है और साथ ही साथ जो है बाकी सब चीज़ फिलअप होगा। ये पार्ट आपको ब्लैंक छोड़ देना है, यहाँ पर आपको कोड लिखना है और ये पार्ट में आपको इस तरह से कुछ नहीं करना है। ये पार्ट को आपको करना कुछ नहीं, ये आपको बताया गया है कि इसमें सिर्फ कलर इस प्रकार से करेंगे, इस तरह का नहीं करेंगे। सो गाइज, जो आपका जो अब मेन जो आपका पार्ट होगा वह पार्ट होगा आपका ये पार्ट, यानी कि इसको देखें, ये है आपका मेरा सेकंड पार्ट। लेकिन सेकंड पार्ट से पहले आपको थर्ड पार्ट पे ध्यान देना होगा कि यहाँ भी आपका बहुत बड़ा रोल अदा करेगा। यहाँ पर जैसे लिखा हुआ आई कंफर्म, देखिए I confirm that the particular are given are correct, ये स्टेटमेंट आपको ऑन हैंड राइटिंग में लिखना होगा, पूरा स्टेटमेंट लिख देना है और साथ ही साथ यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर कर देना रनिंग हैंड में। बाकी ये जो पोर्शन आप जो देख रहे हैं, ये नीचे वाला जो पोर्शन देख रहे हैं, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। सो गाइज, इतना आप करने के बाद अब जो मेन जो है रिस्पॉन्स, जहां आपके गलत होने पर आपके मार्क्स भी कट सकते हैं, वो मैं आपको यहाँ पर डिटेल बता रहा हूँ। ये है आपका थर्ड पार्ट, ठीक है। ये थर्ड पार्ट को अगर आप देखें तो ये थर्ड पार्ट में अब हम देखते हैं तो यहाँ पर अगर आप देखिएगा थर्ड पार्ट में, तो यहाँ पर आपको OMR sheet का आंसर लिखना है। ज़रा सा आप इसको देखिए अगर, तो ये कितने कॉलम में है, क्वेश्चन नंबर अगर वन टू कोई भी देखिएगा तो एक दो तीन चार और एक स्टार बॉक्स है और एक हैशटैग है, टोटल है छः बॉक्स। ये सबसे बड़ी बात है कि इस बार Examination जो हो रहा है CBSE ने, उसने क्या किया है कि चार गोला, आप अगर कॉम्पिटिटिव में बैठिएगा तो सिर्फ गोला ही नज़र आएगा, यानी आपको गोल करने मिलेगा। लेकिन CBSE ने यहाँ बच्चों को देखते हुए अच्छा एक रिस्पॉन्स लिया है। वह रिस्पॉन्स क्या है वो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर चार बॉक्सेस है, उसको में से कोई भी आपका आंसर सही होगा उसको रंग करना है और यहाँ लिखना भी है और स्टार में पूरा डिटेल जरा बढ़िया से समझिएगा। मान लीजिए हमने क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व किया और उसका आंसर मेरे पास मिल गया बी। अब बी मिला तो हम इसको पूरी तरह से ब्लैक बॉल या ब्लू पेन से आप इसे कलर कर देंगे, ठीक है। अच्छा से कीजिएगा, चूंकि हम ये पेन से कर रहे हैं बाहर से, इसलिए ऐसा हो रहा है, ठीक है। इसको बढ़िया से आप कलर कर लीजिएगा। अब ये आप कलर कर लिए तो आपको अब आंसर लिखना है, जैसे टू का बी, तो आपको यहाँ मेंशन कर देना होगा कि बी आंसर होगा। यहाँ हो गया आपके आंसर, अगर मिल गए तो वो आपको मार्क्स मिल जाएंगे। अगर मान लीजिए आपने, ध्यान से सुनिएगा, आपने क्या किया, सी नंबर को आपने कलर किया, ठीक।
और कुछ देर के बाद आप पढ़ा तो आपको लगा कि आंसर सी नहीं होगा, आंसर क्या होगा, मान लीजिए आंसर आपके हिसाब से डी होगा, तो आपको यहाँ फिलअप करना है डी, सी को नहीं। अब एग्जामिनी क्या करेगा, एग्जामिनी क्या करेगी कि ये आपका जो बी, ये ये बॉक्स में जो लगा हुआ है स्टार वाला जो बॉक्स है उसमें आप जो लिखिएगा, जैसे मान लीजिए हम कोई भी कलर नहीं किया, एग्जाम्पल के रूप में अगर हम कोई कलर ही नहीं किया और यहाँ पर सिर्फ सी लिख दिया, तब क्या होगा, ये सोच रहे होंगे। तो ध्यान रखिएगा कि अगर आप कलर नहीं किए, अगर आप सी भी लिख दिए तो CBSE का नोटिस अगर आप जाके देखिए, उन्होंने बताया कि इसको भी सही माना जाएगा। यानी एग्जामिनी जो काउंट करेगा, जो रीड करेगा, वो आपको बॉक्स वाला करेगा। ये omr sheet जो कलर करने वाली बात है वो सिर्फ आपको प्रैक्टिस करने के लिए दिया गया है। अगर हम नेक्स्ट इसकी बात आगे हम करते हैं कि मान लीजिए इन दोनों कंडीशन से हम निकल गए, अब हमें ज़रूरत पड़ गया कि अब ये जानेंगे कि इस हैशटैग बॉक्स का क्या यूज़ है, ठीक है ना, हैशटैग बॉक्स का क्या यूज़ है। तो चलिए हैशटैग बॉक्स का यूज़ मैं आपको बता दूं कि जैसे मान लीजिए सेवन नंबर क्वेश्चन मुझे नहीं आता है, तो हम क्या करेंगे, सेवन को कलर कर देंगे। क्लियर, इसको आप कलर कर दिए, पूरी तरह से ये कलर कर दिए, बस इससे यह पता चल गया कि आप जो है सेवन नंबर क्वेश्चन को नहीं अटेम्प्ट किया है, ठीक है, ये इसका मार्क्स आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मान लीजिए कोई बच्चा क्या करता है कि सिक्स नंबर को कलर कर दिया, उसके आंसर सिक्स का बी था, ठीक है, वो कलर कर दिया, अब उसे रियलाइज हुआ कि सिक्स का हम बी कर दिया और गलती से सिक्स का हैशटैग वाला कलर कर देगा, तब क्या होगा, इसको ध्यान दीजिएगा। तब उस समय एग्जामिनी क्या करेगा, इसे ना पढ़ के इसे पढ़ा जाएगा। तो यहाँ पॉइंट वाली बात है कि आप कलर आप कुछ भी कीजिए, मोटा मोटी यही बात निकल रहा है, आप कलर तो करना ही करना है, आप जो कलर कर ले, लेकिन एग्जामिनी जो होगा आपकी कॉपी जो चेक करेगा वो स्टार वाला बॉक्स को देखेगा और हैशटैग बॉक्स को देखेगा। फिर से अगर हम रिपीट करें, मान लीजिए कि अगर हम क्वेश्चन नंबर एट का हमने बी फिलअप किया, ठीक, अब बी में कलर किया, तो ये हमारा एग्जामिनी बी को देख लिया, लेकिन हमने क्या किया, नौ को कलर किया हैशटैग पे, और हमने इसका मतलब हो गया कि हमने एग्जाम में नौ नंबर क्वेश्चन छोड़ दिया, लेकिन हमने कलर यहाँ बी को भी कर दिया, तो क्या बी को एग्जामिनी मान लेगा? नहीं, कभी नहीं माना जाएगा, वो माना जाएगा हैशटैग वाला। तो इस गैस इसी तरह से आप ओ एम आर प्रैक्टिस का खूब बढ़िया से कर लीजिए ताकि आपको अच्छी तरह से Examination में क्लियर हो जाए। जय हिंद।